नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, अगर हम अपने घर को खरीदने का प्लान कर रहे हैं और हम ये चाहते हैं कि हम बैंक लोन ले लें और EMI पर घर ले लें, तो सबसे पहले हमें ये विचार करना बहुत ज़रूरी है कि क्या हम घर खरीदें या किराए पर लें। सभी पहलुओं पर आज हम बात करने वाले हैं कि यदि आप अपना Financial Decision लेना चाहते हैं तो आपको घर किराए पर लेना चाहिए या आपको घर खरीदना चाहिए। इन दोनों पहलुओं पर हम बात करेंगे। लेकिन इन पहलुओं पर बात करने से पहले ना ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इंडियन टेंडेंसी जो है ना, ह्यूमन टेंडेंसी है, वो किस तरह से काम करती है और क्या-क्या इसके बारे में सोचती है। तो जब हम बात करते हैं किसी कोई भी व्यक्ति घर खरीदने की बात करता है तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हमारे सेंटिमेंट्स किस तरह के हैं, क्योंकि जब इंडिया में किसी भी घर परिवार में देखते हैं ना कि हम घर खरीदने की बात कर रहे हैं तो हमें देखना होता है कि हमारे सेंटिमेंट्स किस तरह के हैं। देखिए, घर जो है ना वो एक इमोशन से जुड़ी हुई चीज़ है। क्यों है, मैं एक कारण बताता हूँ। यदि आप अपने घर में रह रहे हैं तो हो सकता है कि आप इमोशनली ये बात ना सोचें कि किराए के घर की क्या वैल्यू है और अपने घर की क्या वैल्यू है, लेकिन अगर आप किराए पर रहते हैं तो मैं गारंटी से आप कहता हूं कि आपके मन में एक फीलिंग ज़रूर है कि मेरा एक इमोशन है ये कि मेरा घर अपना होना चाहिए। और क्या है कि हमें सामाजिक दौर से भी ना इस तरह से डिज़ाइन किया हुआ है हमने कि सब ये मानते हैं प्रतिष्ठा तभी होती है जब आपका खुद का अपना घर होता है, है ना। आपकी फीलिंग्स घर को लेके क्या है ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आपका खुद का घर है या नहीं। पूछो उन लोगों से या बात करो उन लोगों से जो किराए पर रहते हैं, वो अपनी फीलिंग बताएंगे कि यार घर अगर अपना हो जाए ना तो बहुत सुकून हमें मिलता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आज जिस आस्पेक्ट पे हम बात करने वाले हैं उसमें हम ये देखेंगे कि हमें घर लेना चाहिए या खरीदना चाहिए, अलग-अलग सेंटिमेंट्स क्या हैं और क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हैं। उसके बाद आप खुद जजमेंट करें कि हमें घर खुद का खरीदें या हम किराए पर लें। ये डिपेंड करता है कुछ बातों पर, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अगर हम घर किराए पर लेते हैं तो क्या हमें फ़ायदे या नुकसान है, और यदि हम घर खरीदते हैं तो क्या फ़ायदे और नुकसान है। आज इस विषय पर हम बात करने वाले हैं। ठीक है, तो बात करते हैं रेंट की। अगर मान लीजिए आप कुछ समय के लिए 2 साल, 3 साल, 4 साल के लिए कहीं पर रह रहे हैं जहां पर आपको बार बार घर चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे दिल्ली का मैं उदाहरण ले लेता हूँ, बहुत सारे लोग दिल्ली में रहते हैं लेकिन जॉब करने के लिए कभी गुड़गांव जाते हैं, कभी फरीदाबाद जाते हैं, कभी वो नोएडा शिफ्ट, कभी उनकी जॉब जो ट्रांसफ़र हो जाती है नोएडा हो जाती है। तो बार बार उनको अपनी जॉब बदलनी पड़ती है, जिसकी वजह से बहुत सारे नंबर ऑफ आवर्स जो है ना वो उनके लग जाते हैं ट्रैवलिंग में। तो हम फ्लेक्सिबिलिटी की बात करते हैं कि अगर आप रेंट पर रहते हैं ना तो लोकेशन फ्लेक्सिबिलिटी आपको बहुत बढ़िया मिलती है, आप जब चाहें अपनी लोकेशन को चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे बिजनेसमैन ऐसे हैं जो एक स्टेट में रहते हैं लेकिन उनका बिजनेस डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में होता है। अगर घर आपका रेंटेड है तो आप आसानी से अपनी लोकेशन को चेंज कर सकते हैं। फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ लोकेशन एक बहुत अच्छा पॉइंट होता है जब हम रेंटेड हाउस पर होते हैं। यही बात अगर हम कहते हैं कि हम उस घर को BUY कर लेते हैं, तो हम एक फिक्स लोकेशन पर सेट हो जाते हैं और खरीदे हुए घर को ना जल्दी लोग चेंज नहीं करते हैं। जनरली पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल और कई बार तो पूरी उम्र भर हम खरीदे हुए घर में ही रहते हैं, तो हमारी लोकेशन है ना वो फिक्स हो जाती है। हमें कई बार बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ता है। मैंने देखा है दिल्ली में बहुत सारे लोग रहते हैं, गुड़गांव जॉब जा रहे हैं या नोएडा जा रहे हैं, तो कई कई घंटे पर डे उनका कंज्यूम हो जाता है अगर वो अपने घर से भी सारी चीज़ें मैनेज कर रहे हैं तो। दूसरा बात कि अगर आपका रेंटेड हाउस है ना, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपके हाथ में है, वो है चॉइस ऑफ योर नेबरहुड। अपने पड़ोसी की जो चॉइस है ना वो आपके हाथ में है। आप कहीं पर रहते हैं, आपको पड़ोस अच्छा नहीं लगा, वहाँ का माहौल अच्छा नहीं लगा, वहाँ के लोग अच्छे नहीं लगे, वहाँ का एटमोसफेयर अच्छा नहीं लगा, तो आप अपने घर को स्विच कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। लेकिन यही बात अगर आप जिस घर में रह रहे हैं और वो आपका ख़रीदा हुआ है, तो आपके पास ये फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, आपका नेबरहुड बिल्कुल फिक्स है। हाँ, आप अपना दायरा बना सकते हैं किन लोगों से मिलना है, किन से नहीं मिलना है, पर जो बिल्कुल साथ में लेफ्ट या राइट में आपका घर है, आप उससे रिलेशन मेंटेन करें या ना करें, आप अपने नेबरहुड को चेंज नहीं कर सकते। ये एक छोटी सी बाउंडेशन होती है अगर आप अपना खुद का घर खरीदते हैं। इसके अलावा नो ह्यूज फंड रिक्वायर्ड, अगर आप रेंट पर रहते हैं तो आपको बहुत बड़ी कैपिटल इन्वेस्ट नहीं करनी पड़ती। जैसे जनरली अगर मैं सिंपल एग्जांपल लूँ कि एक करोड़ के घर की वैल्यू है, अगर आपके पास खुद का एक करोड़ रुपए है, आप टोटल डाउन पेमेंट देकर घर खरीदते हैं तो कोई अलग बात है बिल्कुल। लेकिन अगर आप घर लोन पर ले रहे हैं, EMI पर ले रहे हैं और एक अमाउंट पे कर रहे हैं, तो आपको एक बहुत बड़ा मेजर अमाउंट पे करना पड़ता है। अगर मैं लोन की बात करूं तो जनरली बीस परसेंट तीस परसेंट आपकी अपनी कैपिटल होनी चाहिए, अपना अमाउंट होना चाहिए। सिक्सटी, सेवेंटी और एट्टी परसेंट तक आपको होम लोन मिल सकता है। और यहाँ पर क्या है, आप उस पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं अगर आप घर खरीदने का प्लान कर रहे हैं और या आपके पास अपना घर है और पैसा आपके पास है तो आप उसको इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये अलग अलग पहलू हैं जिस पहलू के आधार पर हमें देखते हैं कि हमें घर खरीदना चाहिए या रेंट पर लेना चाहिए। मैं ना तो इस बात को फेवर कर रहा हूं कि आप रेंट पर लें, ना मैं इस बात को फेवर कर रहा हूं कि आप खुद का खरीदें। ये तो आपका पर्सनल डिसीजन है, फाइन। और दूसरी बात, जब हम रेंट पर लेते हैं, no cost of renovation and repair and maintenance. क्या होता है कि आपका रेंटेड हाउस है, आप दो साल, तीन साल, पाँच साल रहते हैं या कई बार ग्यारह महीने रहते हैं, तो वहाँ पर आपको रिपेयर एंड मेंटेनेंस पे कोई खास खर्चा नहीं करना पड़ता, क्योंकि बड़ी जो मेजर रिपेयर एंड मेंटेनेंस है वो ऑनर करता है। तो आपको लगता है कि वो साइट थोड़ी पुरानी हो गई या बिल्डिंग थोड़ी ख़राब हो गई या लोकेशन के अलावा आपको कोई रिनोवेशन नहीं करना है, तो आप आसानी से उसको चेंज कर सकते हैं। बिल्डिंग का रिनोवेशन का जैसे नंबर आए आप दूसरी बिल्डिंग में स्विच हो सकते हैं। लेकिन अगर आपका खुद का घर वो खरीदा हुआ है तो आपको ह्यूज कॉस्ट पे करनी है रिपेयर एंड मेंटेनेंस और रिनोवेशन पर। और ये देखा गया है जनरली एक परसेंट से लेकर एक परसेंट से लेकर दो तीन परसेंट तक हमें कॉस्ट आती है रिनोवेशन की। एक साथ नहीं लगती है, लेकिन कई बार क्या होता है तीन तीन चार चार साल बाद इकट्ठा रिनोवेशन करना पड़ जाता है या उसको रिपेयर एंड मेंटेनेंस करना पड़ जाता है। इसके अलावा अगर हम रेंट की बात करें तो रेंट जो है वो कॉस्ट ऑफ रेंट है वो अप्रिशिएट हो जाती है पर एनम।
आप देखो बहुत जगह पर फाइव परसेंट रेंट इंक्रीज होता है, कहीं पर टेन परसेंट होता है। तो ये डिपेंड करता है कि आपका जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है ना, मतलब आपका जो मंथली ओवरहेड है वो लगातार बढ़ता रहता है। लेकिन इसमें क्या रहता है, आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू अगर आपने खरीदी है बिल्डिंग तो प्रॉपर्टी की वैल्यू अप्रिशिएट होती रहती है, बढ़ती रहती है टाइम टू टाइम। कई बार तो ऐसी लोकेशन होती है जहाँ पर प्रॉपर्टी की वैल्यू बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट हो जाती है। फाइन। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम लो परसेंटेज ऑफ इंटरेस्ट देखें, low percentage of interest value हम पर रेंट पर घर ले रहे हैं, मतलब अगर हम टोटल कैलकुलेशन देखें ना, अगर एक करोड़ की बिल्डिंग है उसको आप किराए पर लेते भी हैं तो आपको बीस हज़ार मैक्सिमम पच्चीस हज़ार तक मिल जाती है। और एप्रिसिएशन ऑफ रेंट भी होता है पाँच परसेंट दस परसेंट पर एनम के हिसाब से होता है, है ना। तो आपको low rate of interest value पर आपको वो घर मिल जाता है, जबकि उस उस पैसे को आप कहीं और इन्वेस्ट करते हैं तो आप ज़्यादा अच्छा पैसा ड्राइव कर सकते हैं। इसके अलावा High rate of interest value है, मतलब एक करोड़ का घर अगर आप खरीदे हैं और खुद का पैसा है तो मैं उस विषय में बात नहीं कर रहा, मैं इस विषय पर बात कर रहा हूँ आपने एक मोटा अमाउंट डाउन पेमेंट पे दिया है और आप उस घर को खरीद लेते हैं और EMI भर रहे हैं। मतलब जो घर आपको सिर्फ बीस से पच्चीस हज़ार रुपये में किराए पर मिल जाता है, अगर उसको EMI पे आप ले रहे हैं तो आपका साठ पैंसठ हज़ार रुपये EMI आती है। हाँ, लेकिन बात अलग है कि इंटरेस्ट के साथ साथ आप उसका प्रिंसिपल भी पे कर रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इस बात को समझने के लिए। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि जब आप रेंट की बात करते हैं ना तो वहाँ पर पीस ऑफ माइंड नहीं होता। रेंटेड हाउस में ना तो इंडियन टेंडेंसी है, इमोशंस हमारे जुड़े हुए हैं, सेंटिमेंट्स हमारे जुड़े हुए हैं, फीलिंग्स हमारी जुड़ी हुई है, तो पीस ऑफ माइंड नहीं होता। आप कभी भी अपने घर में कोई मेजर चेंजेस नहीं कर सकते, इंटीरियर में बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं कर सकते। इसके अलावा कई बार लगता है ना कि मकान मालिक बार बार डिस्टर्ब करता है, अरे भाई छत पे चिल्ला क्यों रहे हो, अरे भाई ज़रा आराम से चलो, या चीज़ों का ध्यान रखो, तो पीस ऑफ माइंड नहीं होता। इसके अलावा यहाँ पर जब आप घर खरीद लेते हैं तो पीस ऑफ माइंड होता है, आपका मन एकदम शांति में रहता है कि भाई अपना घर तो अपना होता है। डायलॉग आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा कि अपना घर तो अपना होता है, ठीक है। सोशल वैल्यू जो है ना वो किराए की प्रॉपर्टी पर थोड़ी सी कम होती है। इसका अनुभव उस व्यक्ति को ज़्यादा है जो किराए पर रह रहा है। अड़ोस पड़ोस के लोग भी अरे ये तो किराएदार है, या रिलेटिव्स ही होती हैं वो भी यही कहते हैं अभी तक घर नहीं खरीदा है, किराए पर रहते हो। मतलब कहीं ना कहीं आपकी जो सोशल वैल्यू है ना वो घट जाती है जब आप किराए के घर पर रहते हैं। लेकिन यहाँ पर गुड सोशल वैल्यू होती है कि उसका अपना मकान है और आपके रिलेटिव्स, फ्रेंड सर्कल के लोग, नेबर्स इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपके माइंडसेट को बदलने का। वो आप देखते हैं कि अगर आपका खुद का घर है तो आपको सोशल वैल्यू भी डिफरेंट देते हैं। फाइन। और ये क्या है, आप जब किराए के घर पर रह रहे हैं तो हमेशा हमेशा के लिए वो एक लाइबिलिटी है, चाहे आप दस साल वहाँ किराए पर रहें, पंद्रह साल रहें, बीस साल रहें, ऑल लाइफ रहें, तभी वो आपके लिए एक तरह से लाइबिलिटी है कि आपको वो देनदारी के रूप में हमेशा देना पड़ेगा जब तक आप किराए पर रहेंगे। लेकिन यही बात अगर घर के बारे में बात करूं तो कुछ लोग इसको एज अ एसेट भी समझते हैं, एज अ इन्वेस्टमेंट भी समझते हैं। इसका बेनिफिट भी आपको होता है कि इसका आप रेगुलर अप्रिसिएशन मिल रहा है और एक टाइम पर जब आपका लोन खत्म हो जाएगा तो आपकी प्रॉपर्टी अपनी हो जाएगी। रिपेयर एंड मेंटेनेंस तो बहुत छोटा सा अमाउंट होता है, ये डिपेंड करता है कि आप उस प्रॉपर्टी को कैसे यूज़ कर रहे हैं, या अगर आपकी मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है, आपने मतलब EMI देकर खरीद भी ली है डाउन पेमेंट देकर, और एक समय पर वो आपकी फ्री हो जाती है, तो बाद में आप RENT आउट करके भी जो आपके रिनोवेशन की या रिपेयर एंड मेंटेनेंस की कॉस्ट है वो ले सकते हैं, अगर आपके पास मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है ना। तो ये बहुत सारी बातें हैं जिस पर ये निर्भर करता है कि आप घर खरीदें या आप किराए पर लें। लेकिन जब हम फाइनेंशियल डिसीजंस की बात करते हैं ना, देखिए क्या होता है कि घर खरीदना ना कई चीज़ों पर निर्भर करता है, जैसे क्या वो आपके सेंटिमेंट्स के आधार पर है, आपके इमोशंस के आधार पर, आपकी फीलिंग्स के आधार पर है, आपके सोशल बाउंडेशंस के आधार पर है। लेकिन जब हम फाइनेंशियल डिसीजन लेते हैं ना, तो हमें हर एक चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से कैलकुलेट करना चाहिए कि अगर आज दो बातें मेरे पास हो सकती हैं कि एक करोड़ रुपए की वैल्यू मेरे पास खुद की है, मैं एक करोड़ से प्रॉपर्टी टोटल डाउन पेमेंट देकर खरीद लेता हूँ, या मेरे पास एक करोड़ रुपए है पर मैं उसको इन्वेस्ट कर देता हूँ और खुद किराए पर लेता हूँ। या दूसरा सिनेरियो क्या है कि आपके पास एक करोड़ रुपए नहीं है, आपके पास डाउन पेमेंट देने के लिए मान लीजिए बीस परसेंट या तीस परसेंट है, मान लेते हैं बीस परसेंट है, आपके पास खुद का बीस लाख रुपए है और आप उसको बैंक से लोन कराते हैं, होम लोन। तो कहते हैं ना कि एक तो कहते हैं ना कि भाई ये घर है मेरा अपना है, ये घर तो मेरा अपना है, लेकिन जो लोग लोन ले लेते हैं ना उनको फीलिंग तो यही होती है कि ये घर मेरा अपना है, उसको बोलते हैं सो कॉल्ड ओनरशिप। तो फ्रेंड्स, घर खरीदें या किराए पर लें, इस डिसीजन को लेने से पहले ना एक बार हमें फाइनेंशियल वायबिलिटी चेक कर लेनी चाहिए कि फाइनेंशियली हमारे लिए कौन सा बेस्ट रहेगा। फाइन, तो इसके बारे में हम बात करते हैं। मैं यहाँ पर खोल लेता हूँ कैलकुलेटर, जिसमें हम कैलकुलेट करते हैं कि अगर मैं उस पैसे को जो एक करोड़ का घर मैं लेने वाला हूँ, जिसके लिए मेरे पास केवल बीस लाख रुपए डाउन पेमेंट है और अस्सी लाख रुपए का मैं लोन लेने वाला हूँ, अगर वो मैं लोन लेकर घर को खरीद लेता तो क्या इंपैक्ट आता, और अगर उस पैसे को घर ना खरीद के मैं इन्वेस्ट कर देता और हर महीने जो मेरा RENT जाता आ, वो घटाने के बाद जो मैं EMI पे कर रहा था उसका डिफरेंस अगर मैं इन्वेस्ट करता था तो उसका इंपैक्ट क्या आता। तो अब मैं यहाँ पर आपको कैलकुलेट करके बताता हूँ कि अगर वही पैसा हम इन्वेस्ट कर दें या उसको डाउन पेमेंट के रूप में देकर हम बैंक लोन ले लें और घर खरीद लें। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर निकाला है EMI कैलकुलेटर कि देखते हैं कितनी EMI हमारी आने वाली है डाउन पेमेंट देने के बाद। मैंने कहा था कि एक करोड़ का हमारा घर है और उस एक करोड़ के घर में हम बीस लाख रुपए initial amount as a down payment दे रहे हैं और अस्सी लाख रुपए को हम फाइनेंस करा लेते हैं, लोन ले लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम चेक कर लेते हैं कि हमने जो लोन अमाउंट है, देखिए EMI कैलकुलेटर बहुत ईजी है, HDFC बैंक का मैंने यहाँ खोला हुआ है। यहाँ पर हमने लोन अमाउंट में डाला अस्सी लाख रुपये और कितने साल के लिए हमें लेना है, हमने ले लिया बीस साल के लिए। और यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होना चाहिए फ्रेंड्स, होम लोन में ना रेट ऑफ इंटरेस्ट वेरी करता है, ये डिपेंड करता है आपकी आईटीआर कितनी की और कितना आप पैसा कमाते हैं, ताकि बैंक भी देखे कितना पैसा उसका सेफ है। तो मैं मान लेता हूँ कि हम होम होम लोन जो ले रहे हैं वो सेवन परसेंट पर हमें मिल रहा है। तो सेवन परसेंट पर अगर होम लोन हमें मिलता है तो कितनी EMI आती है, यहाँ आपकी EMI जो आती है मंथली वो आती है बासठ हज़ार चौबीस, सिक्सटी टू थाउजेंड की EMI आती है। ध्यान से समझिए, मेरा कहने का मतलब क्या है, अगर आप 20 लाख रुपए डाउन पेमेंट देकर घर खरीदते हैं तो 80 लाख रुपए के लोन के लिए 20 साल के लिए आपकी EMI बासठ हज़ार चौबीस रुपये आती है। आपको हर महीने बासठ हज़ार चौबीस रुपये देने पड़ेंगे। इसका मतलब 80 लाख रुपए जो आपने दिए हैं उस पर इंटरेस्ट जो आप पे कर रहे हैं वो है अड़सठ लाख पिचासी हज़ार सात सौ चालीस रुपये। तो टोटल 80 लाख रुपए का आपने कितना पे किया? 20 लाख आपने डाउन पेमेंट दे दिया, आप कर रहे हैं एक करोड़ अड़तालीस लाख पिचासी हज़ार सात सौ चालीस रुपये, इतना आप पे करेंगे अगले 20 साल में। फ्रेंड्स, यहाँ एक बात समझने की है कि 20 साल की इस ड्यूरेशन में ना ये गारंटी है कि कभी भी ये फिक्स नहीं रहेगा कि आपका जो बिजनेस है वो हमेशा एक तरह से चले, हमेशा आप प्रॉफिट कमाते रहें, हमेशा ग्रोथ की तरफ रहें। कभी लॉस भी होगा, कभी हो सकता है जैसे लॉकडाउन में हुआ था, बिजनेस कोलैप्स कर गए थे, बंद हो गए थे बिजनेस बिल्कुल। और ना ही ऐसा होगा कि जॉब की पॉसिबिलिटी भी हमेशा बनी रहे, हो सकता है कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस आ जाए आपकी जॉब छूट जाए या और भी कई कारण हो सकते हैं। तो यहाँ ये समझना जरूरी है कि क्या आप अगले 20 साल तक बासठ हज़ार रुपये देने के लिए तैयार हैं और आपकी जो टोटल पूंजी थी 20 लाख रुपए वो भी आपने डाउन पेमेंट में दे दी है। दूसरा सिनेरियो जो हम यहाँ लेते हैं वो क्या है, हम ये कैलकुलेट करते हैं कि हम उस घर को किराए पर लेने वाले हैं। तो जब आप किराए पर लेने वाले तो इनिशियली आपको 20 लाख रुपए डाउन पेमेंट के रूप में नहीं देने हैं, वो आपके पास अवेलेबल है। अब हम क्या करते हैं, उस 20 लाख रुपए को इन्वेस्ट कर देते हैं शेयर मार्केट में। मैं ये मान के चलता हूं कि आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो आप कैलकुलेट कर लीजिए कंपाउंड इंटरेस्ट कैलकुलेटर, यहाँ हम कैलकुलेट करके देखते हैं। यहाँ आप, आपने इनिशियल बैलेंस कितना दिया, 20 लाख रुपए जो आप लोन में दे रहे थे, यहाँ पर आपने इन्वेस्ट कर दिया। और रेट ऑफ रिटर्न, अगर शेयर मार्केट की रेट ऑफ रिटर्न की बात करूँ ना फ्रेंड्स, तो 12 से 15% का रेट ऑफ रिटर्न आता है। ठीक है, चाहे आप इसको 10 से कैलकुलेट करें, 12 से करें, 15 से करें, ये आपके ऊपर निर्भर करता है आपको कितना लगता है कि शेयर मार्केट में कितना पैसा बनाया जा सकता है। 20 साल की मैं बात कर रहा हूँ, कंपाउंड इंटरवल जो है वो आपका 12 मंथ का है। और आप हर महीने देखिए वहां पर आपका कितना आ रहा था EMI, बासठ हज़ार चौबीस रुपये, और ये मानते हैं कि वही प्रॉपर्टी आपको बीस हज़ार रुपये रेंट में मिल जाती है, तो हर महीने बयालीस हज़ार रुपये आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये आपके डिसिप्लिन पर निर्भर करता है कि आप फाइनेंशियली कितना डिसिप्लिन है। तो मैं मान लेता हूं कि आप बयालीस हज़ार रुपये हर महीने यहाँ पर आप इन्वेस्ट कर देते हैं, और जो हर महीने है वो beginning of the every month आप यहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं। और ये भी मान लेते हैं, चलिए कई बार मन में क्वेश्चन ये रहता है कि समय के अनुसार इन्फ्लेशन गैप बढ़ता चला जाएगा। आज मैं इन्फ्लेशन भी कैलकुलेट यहाँ कर लेता हूँ, तो लगभग 6% का इन्फ्लेंस इन्फ्लेशन हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं, है ना। आप चेक करते हैं कि कितना कैलकुलेशन आपके सामने आता है, तो ये सारी कैलकुलेशन आपके सामने यहाँ पर आ जाने वाली है। तो अब देखिए आप, ये मैंने आपको यहाँ पर कैलकुलेट करके बताया, आपकी टोटल जो वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट हो जाने वाली है कितने साल बाद, 20 साल बाद, वो होगी 20 लाख रुपए आपने इनिशियली दिए थे, बयालीस हज़ार रुपये हर महीने आप सेव करते जा रहे थे, तो यहाँ पर जो आपकी एडिशनल डिपॉजिट हुआ वो क्या हुआ, एक करोड़ पिचासी लाख उनतालीस हज़ार नौ सौ अड़तीस उनतालीस रुपये। और रेट ऑफ रिटर्न जो आ रहा है आपको इन्फ्लेशन मिला के साढ़े बारह परसेंट, बारह पॉइंट छः आठ परसेंट आ रहा है। तो यहाँ पर आपकी जो टोटल वैल्यू हो जाने वाली है ना, वो होनी है आठ करोड़ छत्तीस लाख अट्ठावन हज़ार पाँच सौ नौ रुपये। अभी ना बहुत सारे लोगों के मन में क्वेश्चन होगा कि साढ़े बारह परसेंट का रिटर्न आ रहा है, बारह परसेंट का रिटर्न आ रहा है। फ्रेंड्स, शेयर मार्केट में तो रिटर्न पंद्रह परसेंट भी आता है, अट्ठारह भी आता है, बीस भी आता है। मैंने तो एक जर्नल कैलकुलेशन लिया है कि लॉन्ग टर्म के लिए आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितना रिटर्न मिल सकता है। फाइन। और अगर मैं कहता हूं कि प्रॉपर्टी की वैल्यू भी अप्रिशिएट हो जाएगी, हर दस साल में आपकी प्रॉपर्टी जस्ट डबल हो जाती है, तो आपका जो एक करोड़ का मकान था वो दस साल बाद कितने का हो जाएगा, दो करोड़ का, और बीस साल बाद कितने का हो जाएगा, चार करोड़ का। लेकिन बीस साल तक आपके ऊपर जो बर्डन रहेगा साठ हज़ार रुपये, बासठ हज़ार रुपये महीने देने का। और यहाँ पर कई बार क्या होगा कि आप अपनी जो इनिशियल सेविंग को ड्रॉप भी कर सकते हैं, ज़रूरत है नहीं है, अवेलेबल है फंड या नहीं है। तो ये फ्रेंड्स पर्सनल डिसीजन है कि आप किराए पर लें या आप अपना खुद का मकान खरीदें। ये फाइनेंशियल डिसिप्लिन पर भी निर्भर करता है कि क्या आप बीस हज़ार रुपये किराए पर मकान लेने के बाद आप रेगुलर बयालीस हज़ार रुपये हर महीने डिपॉजिट करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ ये समस्या है कि जो खर्चे फिक्स नहीं होते ना, वहाँ पर वो पैसा सेविंग भी नहीं कर पाते, कहीं ना कहीं खर्च हो जाते हैं। या तो वो अपने लाइफस्टाइल को अपग्रेड कर लेते हैं या अपने बाकी खर्चे बढ़ा लेते हैं, EMI पर चीज़ें ले ली, गाड़ी ले ली, और भी कहीं लग्जरी पर पैसा खर्च कर दिया, इलेक्ट्रॉनिक्स पर पैसा खर्च कर दिया, घूमने फिरने पर पैसा खर्च कर दिया, या कई बार ऐसे सरकमस्टांसेस हो गए, किसी को कोई सीरियस इंजरी हो गई या किसी तरह की कोई मेडिकल मेडिकल रिक्वायरमेंट आपके फैमिली में हो गई। तो बहुत सारी बातें होती हैं जिसके आधार पर हमें निर्णय ले सकते हैं कि हमें हमारे लाइफ में क्या करना है। तो चाहे आप घर किराए पर लें या आप अपना खुद का घर खरीदें, अगर वन टाइम पेमेंट भी आपके पास है तो भी आपका पर्सनल डिसीजन होगा कि उस एक करोड़ रुपए से आप ऐसी प्रॉपर्टी खरीदें जिसकी भविष्य में वैल्यू बीस साल बाद चार करोड़ रुपए हो जानी है, या उस पैसे को आप ऐसे इन्वेस्ट करें कि जहां पर आपकी वैल्यू आठ दस करोड़ रुपए हो जानी है। वो कहते हैं ना कि रिस्क है तो इश्क है, तो ये डिपेंड करता है कि आपकी विजिबिलिटी क्या है, आपकी फाइनेंशियल वाइबिलिटी क्या है, आपके विजन क्या है, आप क्या लाइफ में करना चाहते हैं। और फ्रेंड्स, इसके अलावा एक महत्वपूर्ण बात यह भी कि अगर आप घर खरीदने का डिसीजन ले रहे हैं और वो आपके पीस ऑफ माइंड से जुड़ा हुआ है या वो आपके फैमिली प्रेशर की वजह से आप कर रहे हैं या अपने पेरेंट्स के लिए आपने घर लेना चाहते हैं, तो फिर इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि फाइनेंशियल वाइबिलिटी क्या है या आपकी जो इन्वेस्टमेंट की उसकी क्या वैल्यू हो जानी है, या अगर आप पैसा इन्वेस्ट कर देते तो उसकी क्या वैल्यू होती। ये आपके पीस ऑफ माइंड के हिसाब से आपको फिर घर खरीद लेना चाहिए। ये आपके पर्सनल डिसीजन पर निर्भर करता है। इसीलिए जो भी डिसीजन लें, चाहे वो सोशल प्रेशर में आके लें या फैमिली प्रेशर में आके लें या अपने पीस ऑफ माइंड के लिए लें या इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से सोच कर लें, ये आपका पर्सनल डिसीजन होना चाहिए।
मैं केवल आपको ये बताना चाहता था कि घर खरीदें या किराए पर लें, ये डिसीजन लेते समय इन पहलुओं पर विचार ज़रूर करें। अगर आपको ये वीडियो आज का इन्फॉर्मेटिव लगा है तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं कि और यदि आपका कोई प्रश्न है तो हम उस पर आपके लिए एक वीडियो बनाएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।